Hello friends, JMK education tube में आपका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट आकांक्षा नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम भौतिकी विज्ञान की अगली पाठ्य योजना बनाएंगे, जो कि है पाठ्य योजना क्रमांक 16। अभी तक हम इसके 15 पाठ्य योजना बना चुके हैं। उम्मीद है आप सभी ने देखी होगी और उसे पसंद किया होगा। और यदि अभी तक नहीं देखी है, आपको आवश्यकता है तो आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर या वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसे खोलकर प्रीवियस सारे वीडियोस देख सकते हैं, पाठ्य योजना बना सकते हैं। यदि आपको नहीं मिल पा रही है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं कमेंट बॉक्स में आपको प्रीवियस वीडियो की प्लेलिस्ट दे दूंगी, तो आप वहां से अपनी पाठ्य योजना बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ्य योजना बनाना। उससे पहले यदि आप हमारे चैनल के न्यू व्यूअर्स हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। सबसे पहले आपको डालना होता है पाठ्य योजना का क्रमांक। जैसे हमने डाला है, हमारा है पाठ्य योजना क्रमांक 16, आपका जो भी क्रमांक हो वो डालिए। उसके बाद हम इस तरीके से बॉक्स में ब्लैक बोर्ड फिलिंग बनाते हैं। जो हम क्लास में प्रेजेंटेशन करने जाते हैं तो हम वहाँ पर भी बनाते हैं, जैसे कॉपी में लिख रहे हैं वैसे वहाँ पर भी आप लिखेंगे। आप सबसे पहले लिखेंगे अपना नाम। यदि अध्यापक हैं तो लिखेंगे छात्र अध्यापक का नाम, अध्यापिका हैं तो मेरे जैसे ही लिखेंगे छात्र अध्यापिका का नाम। फिर आता है विद्यालय का नाम, जहाँ भी आपको प्रैक्टिकल टीचिंग के लिए भेजा जाएगा उस विद्यालय का आपको नाम लिखना है। हमने हमारे चैनल का नाम लिख दिया है। फिर कक्षा आपको डालनी है, कक्षा हमारे 10 का प्रकरण है, विषय है हमारा विज्ञान, उप विषय है भौतिक विज्ञान। दिनांक जब जिस भी डेट को आप पढ़ाएंगे, कालांश जिस भी पीरियड में आप पढ़ा रहे हैं, समय अवधि 35, 30 या 40 जितने भी मिनट का आपका पीरियड लगता हो वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद आता है हमारा टॉपिक। हमारा टॉपिक है सरल परिपथ। ये आप तब डालेंगे जब आप उद्देश्य कथन बोलेंगे क्लास में। कॉपी में तो आपने लिख दिया है, पूरी पाठ्य योजना बना दी है, लेकिन जब आप प्रेजेंटेशन करते हैं और ये ब्लैक बोर्ड फिलिंग आपको क्लास में बनानी है, उस समय आप क्या करेंगे, उस समय आप ये प्रकरण की जो जगह है उसको आप खाली छोड़ देंगे और जब आप उद्देश्य कथन बोलेंगे तब आपको ये प्रकरण डालना है कि आज हम सरल परिपथ के बारे में पढ़ेंगे, तब आपको ये टॉपिक डालना है। हमारा पहला पॉइंट होता है सामान्य उद्देश्य। हमने यहाँ लिखा हुआ है पूर्ववत, क्योंकि सभी पाठ्य योजना के लिए जो कि विज्ञान की है उसके अंतर्गत भौतिक विज्ञान की है, सामान्य उद्देश्य एक समान होंगे, तो हमने यहाँ पे पूर्ववत लिख दिया है। आप चाहें तो लिख सकते हैं या आप पहले महाविद्यालय में पूछ लें, यदि उन्होंने बोला है कि सारी पाठ्य योजना में आपको सामान्य उद्देश्य लिखना अनिवार्य है तो आपको लिखना होगा, वरना आप पहले में डाल दीजिए और हाँ, बाकी में आप पूर्ववत भी लिख सकते हैं या पूर्वानुसार लिख सकते हैं। फिर आता है हमारा विशिष्ट उद्देश्य, सेकंड पॉइंट, जो कि होता है हमारे टॉपिक से रिलेटेड, यानी कि हमारा जो टॉपिक है वो हम बच्चों को क्यों पढ़ा रहे हैं, तो वो सारे पॉइंट्स हम यहाँ लिखेंगे कि विद्यार्थी विद्युत परिपथ का प्रत्यास्मरण कर सकेंगे, पहला विशिष्ट उद्देश्य हो गया। दूसरा विशिष्ट उद्देश्य, विद्यार्थी खुला परिपथ व बंद परिपथ का ज्ञान प्राप्त कर सकेंगे।
तीसरा है विद्युत धारा की माप का बोध हो सकेगा उनको। चौथा है विद्यार्थी भविष्य में विद्युत परिपथ का उपयोग कर सकेंगे। पांचवा है विद्यार्थियों को विद्युत परिपथ बनाने का कौशल प्राप्त हो सकेगा। छठवां है विद्यार्थी ही प्रयोग प्रदर्शन के आधार पर विषय में रुचि ले सकेंगे। ये हो गए हमारे विशिष्ट उद्देश्य जो कि हमारे टॉपिक से रिलेटेड थे। फिर हम शिक्षण बिंदु यहाँ डाल देंगे कि हम पाठ्य योजना के अंतर्गत कौन-कौन से शिक्षण बिंदु पढ़ाने जा रहे हैं। ऑप्शनल होता है, चाहे तो डाल सकते हैं या ना भी डालें। पहला है विद्युत परिपथ, दूसरा है विद्युत परिपथ के उपकरण, तीसरा है विद्युत धारा की माप और चौथा है विभवांतर। ये चारों पॉइंट्स को हम इस पाठ्य योजना के अंतर्गत कंप्लीट करेंगे। फिर आता है सहायक सामग्री। पाठ को आगे बढ़ाने के लिए, रोचक बनाने के लिए, इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम कुछ सहायक सामग्री का इस्तेमाल करते हैं, जिसका बोध हमको यहाँ करना होता है। तो यहाँ पे हमको विद्युत तार, अमीटर, वोल्ट मीटर, बैटरी, सेल, कुंजी, अन्य कक्षा उपयोगी उपकरण यहाँ लगेंगे। यहाँ पर तो हमको आवश्यकता इनकी पड़ने ही वाली है, क्योंकि इनके बिना हम आगे नहीं कर पाएंगे, पाठ्य योजना को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। क्यों? क्योंकि हम प्रदर्शन विधि और प्रश्नोत्तर विधि के माध्यम से ही सिखाने वाले हैं, जो कि हमारा अगला पॉइंट भी है, जिसमें हम शिक्षण विधि, जिसमें हम प्रदर्शन विधि और प्रश्नोत्तर विधि का इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद आता है पूर्व ज्ञान, यानी हमारे टॉपिक के बारे में विद्यार्थी पहले से क्या जानते हैं वो हमको यहाँ पे मेंशन करनी होती है। तो विद्यार्थी विद्युत धारा संबंधी सामान्य जानकारी रखते हैं, हमको ये पता होना चाहिए, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग हम अपने इंट्रोडक्शन क्वेश्चन करते हैं। फिर हमारा अगला जो पॉइंट है वो है प्रस्तावना प्रश्न, यानी इंट्रोडक्शन क्वेश्चन, जिसके लिए हम इस तरीके से कॉलम बनाएंगे। इसमें आप क्रमांक, छात्र अध्यापिका व्यवहार, विद्यार्थी व्यवहार, ये कॉलम बना लेंगे। आप इसको क्रिया या प्रश्न भी हेडिंग दे सकते हैं। हम पहला प्रश्न करेंगे कि बिजली का स्विच दबाने पर या ऑन करने पर बल्ब क्यों जलने लगता है? तो विद्यार्थी बताएंगे क्योंकि उसमें बिजली च-, ही चलने लगती है। दूसरा है, स्विच बंद करने पर बल्ब रोशनी देना क्यों बंद कर देता है? क्योंकि उसमें बिजली का बहना बंद हो जाता है, इसलिए बल्ब जलना बंद हो जाता है। तीसरा प्रश्न करेंगे हम, बिजली विद्युत धारा बहना किस प्रकार बंद होता है? तो स्विच बंद करने पर बिजली का संबंध विच्छेद हो जाता है और विद्युत धारा का बहना बंद हो जाता है। चौथा प्रश्न करेंगे कि इस परिक्रम को क्या कहते हैं या पूरे क्रम को क्या कहते हैं? तो ये हो जाएगा समस्यात्मक प्रश्न। तब हम कहेंगे कि इस पूरे क्रम को हम क्या कहते हैं? विद्युत परिपथ, जिसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो हम उद्देश्य कथन के माध्यम से कहेंगे कि आज हम विद्युत परिपथ के बारे में अध्ययन करेंगे। फिर आता है प्रस्तुतिकरण, जिसमें कि आप इस तरीके से कॉलम बनाएंगे, शिक्षण बिंदु, छात्र अध्यापिका क्रिया और विद्यार्थी व्यवहार।
हमारा पहला शिक्षण बिंदु है विद्युत परिपथ, जिसमें कि हम बच्चों से पहले प्रश्न करेंगे कि विद्युत परिपथ से तुम क्या समझते हो, तो वो नहीं जानते हैं तो हम उनको समझाएंगे छात्र अध्यापिका कथन द्वारा कि विद्युत परिपथ विभिन्न प्रकार के विद्युत उपकरणों एवं यंत्रों का ऐसा संयोजन है जिसमें विद्युत धारा प्रभावित कर विद्युत ऊर्जा का उपयोग विभिन्न प्रकार के कार्यों में किया जाता है। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर विद्युत परिपथ के उपकरण। सेकंड क्वेश्चन हम करेंगे, सरल विद्युत परिपथ में मुख्यतः कितने प्रकार के उपकरण होते हैं, समस्यात्मक प्रश्न होगा। हम छात्र अध्यापिका कथन द्वारा बताएंगे कि सरल विद्युत परिपथ में मुख्यतः तीन प्रकार के उपकरण होते हैं। पहला है विद्युत वाहक बल्ब, दूसरा है विद्युत धारा के नियंत्रक एवं मापक <coughs> उपकरण, तीसरा है विद्युत ऊर्जा के रूपांतरण अथवा कार्य लेने के उपकरण। सरल रूप में कहा जा सकता है कि विद्युत परिपथ वह रास्ता है जिससे होकर विद्युत प्रभावित होती है। फिर हम प्रश्न करेंगे कि विद्युत परिपथ के कितने प्रकार होते हैं, तो दो प्रकार होते हैं। अगला प्रश्न करेंगे कि कौन-कौन से दो प्रकार होते हैं, तो खुला विद्युत परिपथ और बंद विद्युत परिपथ। फिर हम अगला प्रश्न करेंगे कि खुले विद्युत परिपथ से तुम क्या समझते हो, तो बताएंगे जब धारा प्रभावित नहीं होती है तो खुला परिपथ कहते हैं। बंद परिपथ जब विद्युत परिपथ में विद्युत धारा प्रभावित हो रही होती है तो उसे बंद परिपथ कहते हैं। अगला हम विद्युत धारा की माप उनको एक्सप्लेन करेंगे, तो हम पूछेंगे किसे कहते हैं, तो समस्यात्मक रहेगा। फिर हम उन्हें कथन द्वारा बताएंगे कि विद्युत धारा की एम्पियर की माप एम्पियर मात्रक से करते हैं, इसके लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं उनको नहीं पता, तो हम बताएंगे कि विद्युत धारा की माप करने वाले उपकरण को हम अमीटर कहते हैं, जो कि बहुत कम प्रतिरोध एवं का एक धारा मापी होता है। फिर अगला प्रश्न करेंगे कि विद्युत धारा को मापने के लिए क्या किया जाता है, तो समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। फिर हम छात्र अध्यापिका कथन द्वारा एक्सप्लेन करेंगे कि विद्युत धारा की माप के लिए किस प्रकार के परि किसी भी परिपथ में के लिए किसी भी परिपथ में प्रभावित विद्युत धारा को अमीटर के कुंडल से भी होकर प्रभावित किया जाता है, जिससे कुंडल के विक्षेप से विद्युत धारा की माप की जा सकती है। फिर हम अगला प्रश्न करेंगे कि विद्युत धारा की माप के लिए अमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है, तो बच्चे बताएंगे श्रेणी क्रम में। अमीटर को श्रेणी क्रम में ही क्यों जोड़ा जाता है, तो ये उनको नहीं पता। हम उनको एक्सप्लेन करेंगे कि अमीटर को श्रेणी क्रम में इसलिए जोड़ा जाता है जिससे कि संपूर्ण विद्युत अमीटर में प्रभावित होकर हो तभी विद्युत धारा की माप संभव है। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। हम अगला प्रश्न कर लेंगे कि यदि विद्युत परिपथ में एक से अधिक चालक विद्युत परिपथ में समानांतर क्रम में लगे हों तब विद्युत धारा की माप किस प्रकार करते हैं, बच्चे नहीं बता पाएंगे। फिर हमें उनका समझाना है छात्र अध्यापिका कथन द्वारा। विद्यार्थी क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। इसी तरह हम अगला प्रश्न करेंगे, विभवांतर से क्या समझते हो, तो ये भी बच्चे नहीं बता पाएंगे। हम अगला प्रश्न करेंगे, अगला यानी वो प्रश्न को नहीं बता पाएंगे तो हम कथन द्वारा उनको एक्सप्लेन करेंगे कि किसी चालक में दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर उन बिंदुओं के बीच की गति करने के प्रति एकांक आवेश द्वारा किए गए कार्य के बराबर होता है। विद्यार्थी, जैसे मैंने बताया, जब छात्र अध्यापिका कथन आप बोल रहे हैं तो क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। फिर विभवांतर का मात्रक क्या है, वोल्ट। फिर विभवांतर को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है, तो वोल्ट मीटर का। किसी चालक का विभवांतर नापने के लिए वोल्ट मीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है, समस्यात्मक प्रश्न। फिर आप छात्र अध्यापिका द्वारा परिपथ को अच्छे से समझा देंगे ब्लैक बोर्ड पे बना के, समांतर क्रम में किस तरीके से जुड़ा होता है, आप उनको इस तरीके से डायग्राम से बता देंगे और पूरा एक्सप्लेन कर देंगे। फिर उसके बाद आता है श्यामपट्ट कार्य, जिसमें आप सरल परिपथ और अमीटर का जो चित्र है श्रेणी क्रम में, दोनों को आप उनको अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे। फिर आता है पुनरावृत्ति प्रश्न, यानी हमने जो भी उनको एक्सप्लेन किया उससे रिलेटेड कुछ हम क्वेश्चन कर लेंगे, वो पुनरावृत्ति प्रश्न कहलाते हैं। आप इसको लपेट श्यामपट्ट पर लिख कर ले जा सकते हैं, संख्या कितनी भी हो सकती है, हमने चार लिखे हैं, आप इनको बढ़ा भी सकते हैं। लपेट श्यामपट्ट पर लिख कर ले जाएँ तो पॉइंटर द्वारा आप उनको पढ़ पढ़ कर बता के और प्रश्न पूछ सकते हैं। इससे आपकी समय की बचत होती है और प्रश्नों को आप पूछना भूलते नहीं हैं। फिर आता है गृह कार्य, आप उनको घर से करके लाने के लिए कुछ कार्य देंगे, पिछले दिन का होमवर्क भी आप उनका चेक करेंगे क्योंकि ये सभी पाठ्य योजना का हिस्सा है। उसके बाद आता है टिप्पणी, आपका जो भी पर्यवेक्षक होगा टिप्पणी देकर बताएगा कि पाठ का प्रस्तुतिकरण कैसा था, अच्छा था, बुरा था, क्या उनके सुझाव हैं। लेसन प्लान से related good point, bad point और पर्यवेक्षक के सजेशन। उसके बाद आता है हस्ताक्षर का कॉलम, आपके हस्ताक्षर, पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर। यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।